श्री प्रभुजी का दिव्य योग मार्ग सेवक द्वारा वरनेत मंगल भवन मंगल हारी श्री राम मुलख प्रभुजी जग सुख कारी साधक जन मैं करूँ बखान प्रभुजी के उपदेश महान उनका पालन जो कर पावे जग मैं धर में पुरश कहावे एक अहिंसा प्रभु कहते परहित कर पावो तुम ना किसी से द्रोह कमावो सबका सोचो हित ही मीत जीवचराचर से हो प्रीत मुख जब खोलो मीठा बोलो बोलो पाछे पहले तोलो निज हाथों से नहीं दुखावो निज पाओं से नहीं सतावो दंतों से ना काटो मीत दुखी करो ना किसी का चीत अनमन धन से यही कमावो जीवचराचर सुखी बनावो जीवचराचर हो सुखी योगी जन से मीत यहा सीख प्रभूदेव की यही धर्म की रीत दो सत्या सत्या बराबर धर्म नहीं जूठ बराबर पाप प्रभूबताया धर्म यह आ जगत में आप मन वचन और कर्म में अंतर रहे नालेश ऐसे सरल व्यवहार से धार्मिक बने विशेश तीन अस्तेया चिप चिप कर जो काम करे और चिपावे बात अथवा परधन जो हरे धार्मिक जन नातात परधन को जो हरत जन कथें जिसे सब चोर मिले न उसको सुख कभी गहे नरक का ठोर प्रभुजी का उपदेश यहा करो परिश्रम तात अपनी रोजी आप करो इस जैसी नाबात इक भक्त तब बात उच्चारी नाथ निवारो शंका भारी हम चोर को किमी पहचाने स्टेन कौन हम कैसे जाने सेवक ने तब की नब खान मित्र मेरे ले वो जान प्रशन तुम्हारा है बहु ठीक व्यापक चोरी की है लीक चोरी ने है सबन दबाया बचा वही जिससे गुरू बचाया गुरू भी इससे बचना पाएं किस लेखे हम जग को लाएं गुरूआं को प्रभु करें सतर्क करतव्य में जिमिना लावें फर्क शिश्य से लें जो धन विशेष और ना नाशें शोक अशेष निंदा के वे गुरू अधिकारी उनको जान चोर हैं भारी शिश्य से धन जो लेकर दूर करें नाशोक अईसे गुरू का जानियें बिगड़ पाएं परलोक एक चोर मैं और बखानू नरेप उसी को चोर मैं मानू जनता से करकर वसूल अपना धर्म जावे पर भूल प्रजको देवे नाजो न्याए दुखी प्रजा दुख में कुरलाएं नरेप नरक का वही अधिकारी है कथा सो चोर ही भारी इक चोर मैं और भी जानू उस वनिक को चोर ही मानू उचित दाम जोले कर मीत ठगे गाहक को ना ना रीत धूखे से जो वित्त कमावे वह धन उसे नरक ले जावे रभु की सीख है मेरे मीत रहे सबन का धर्म मैं चीत बिना धर्म के नहीं मिले जग मैं सुख का सार पर लोक मैं जाय कर अधर्मी हो खवार महाप्रभु की सीख यहाँ प्रभुजी दीनी आए सदगुरु स्वामी मुलख से मैं सुनी चित लाए चार ब्रहम चर्या ब्रहम चर्य का नेम भी प्रभुजी की नब खान मन विश्यों से रोक कर स्मर्ण करो भगवान आंख कान और नाक के बहुत विशे प्रकार जिवा और स्पर्ष भी जन को करें खवार वश में इनको जो करें ब्रहम चारी वह होए चित्र में तब इश में ब्रहम वृत्ति है सोए शिक्षा मेरे राम की रमन करे मन इश हे विशे जग जान करो भजे सदा जग दीश पांच अपरी ग्रह विश्यों का जब संगते आगे वस्तु जगत की प्रिय ना लागे संग्रह करे जन फिर किस हेत चित शोन्य जिमी उसर खेत अपरी ग्रही कहावे साध मानों ली ना योग आराध योग हे तुहें प्रभु अवतारे उनके सेवक योगी भारे माने वे उनके उपदेश पापर में नहीं उन मन लेश यम वनियम उनके गुण जानों शुद्ध बुद्ध तुम उनको मानों यम का कथन किया है मीत नियम भी सुन लोला कर चीत पांच नियम एक शुच शुद्धी का जन नियम बनावे शुच नाम सो कथन में आवे शुच नाम से जो कथें प्रथम नेम लो जान मन वचन और कर्म से सुथरा रहे सुजान शुद्ध रहे नादेह से मन से रहे मलीन वानी जिसकी दोश्यत पाप रूप वह दीन दो संतोष योगी जन का धर्म पहचान रहे संतोष्ट सदैव सुजान संतोष का हो ना कभी त्याग मिलत वही जो वदा हो भाग मिलता नहीं सुख बिन संतोष संतोषी चित वसत नारोष धर्म युत रह करो कमाई प्रसन रहो उसी में भाई संतोषी पावे सुख महान संतोष बिना सब दुख जहान तीन तप एक नेम वे और बतावें तप की महिमा को समझावें स्तपस्या से परमारत पावें बिन तप भव में जनव है जावें जिसने तप की कीन कमाई उसने जग में सिद्धी पाई सकल सिद्धी का मूल ही तप को ले जन जान धर्म परायन नरन को लो तपस वी मान इक सज्जन ने तब कहा सपष्ट करें यह बात तपी कहें किन नरन को हमें बतावें तात हम भी वैसा तप करें प्रभु से मिले दुलार चित हमारे है बसा योग धर्म सतकार सेवक ने तब की न विचार प्रभु मूरत को चित में धार और कहा सुनिये मममीत इश्वर को धर करके चीत कृतव्य कर्म करें मन लाए यही तपस्या ठीक कहाए व्यर्थ में तनमन जो दुखाते तपका फल कभी नहीं पाते तप तो सिदियों का है मूल गुर मुख समझे यही असूल मन मानी जो जन कर पाएं और देह को विर्थ दुखाएं अहम भाव में रह कर चूर रहें सिद्धि से को सोंदूर तप हो वह जो जन हित मीत राग द्वेश से विर्हित चीत ऐसा तप जो जन करे मान गुरू उपदेश उसको योगी जानिये उसके मिटें कलेश पांच स्वाध्याय और शिर्योग महादिव्य रामायन का परिचै एक बात अब कहूं विशेश प्रभुजी का यह है उपदेश नित्य पढ़े जन शास्त्र मीत अथवा उन्हे सुने लाचीत मन न करे चित मैं उपदेश विसरे नहीं उनको वहलेश जीवन में उनको ले ढाल निज आचार पर खे सब काल सद आचारी योगी जानो प्रभु की शिक्षाय सब मानो सुनकर एक भक्त कह पाया नाथ बहु उपदेश है भाया एक बात का करें बखान ग्रंथ हम कौन पढ़ें भगवान जिस ग्रंथ का नाम बतावें नित्य वही हम पढ़ें सुनावें नित्य पढ़ें हम ग्रंथ वह हो जैसा आदेश नाथ आप हैं सद गुरू चितना संशैलेश सेवक नैया सुन जिग्यास और जान उसका विश्वास कथन किया इमी प्रभुमन धार बंधु वर्य तव शुभ विचार रिशिकृत ग्रंथ सभी महान सभी सेहो जन का कल्यान सभी पुरातन ग्रंथ पुनीत विद्या के भंडार है मीत सभी ग्रंथों का लेकर सार ग्रंथ लिखाया अब करतार भाशा सरल विचार पुनीत सुगम ग्रंथ यहां है मममीत बाल युवा वाव्रिध महान सभी सकें पाइस से ज्यान प्रभु की भक्ती से भरपूर योग मिले पढ़ इसे जरूर दिव्यरा मायन इसका नाम प्रभु लीला का सुंदर धाम पाठ करे जो इसका मीत रमन करें प्रभु उसके चीत योग दिव्यरा मायन को पढ़े सुनें जो नित उसके कारज सफल हों प्रभु बसें उस चित कांड पांच इसके हैं भाई रभु लीला जिन में है गाई पहला बाल कांड सुखदाई बाल बने की लीला आई दूजावन का कांड महान डूंडें सदगुर को भगवान कुच हे माले सदगुर पाया शंकर सदगुर रूप बनाया आश्रम कांड तीसरा भाई बस्तिन में प्रभु रह सुखदाई योग का जग को दीना ग्यान आश्रम का भी भया निरमान बहु भक्तों को गले लगाया योग से जग का दुख दुराया नीव डाल के योग की राम पुना गये वन सुख के धाम नीव योग की डाल कर देया मुलक को राज योग संरक्षक राम जी योग पसारें आज दिव्यकांड है चौथा जानो मुलक राज सद गुरुसन मानो इसमें उनके हैं उपदेश योग की महिमा कथी विशेश उत्तर कांड पांच वाँ जानो योग महातम को पहचानो इसमें जो कुछ लिखा विशेश श्रधालू जनता पढ़े हमेश सुनकर भक्तों ने यह वानी मस्तक टेक के उनसन मानी कहन लगे वे सद गुरु दयाल हम तो भय हैं आज निहाल ग्रंथ मिला हम को अब ऐसा ढूंड रहे बहु काल से जैसा प्रभू रूप यह ग्रंथ है पाया भई आपकी बहु यह दाया नित्या करें स्वाध्याए नाथ रहे आपकी दया का हाथ दया आपकी नित रहे पढ़ें सुनेंगे ग्रंथ सनमार्ग का दर्ष हो मिले योग का पंथ सेवक स्वन भक्तों की वानी दयानाथ की मन में जानी और कही फिर आगे बात ध्यान से श्रवन करो अबतात और क्या प्रभु के उपदेश स्मरण रहें जो हमें हमेश पांच इश्वर प्रणिधान प्रभु का यह जग को संदेश भूलें नहीं हम प्रभु को लेश भजें सदाचित में भगवान भजन करे सो हो इनसान बंदा बंदगी करे हमेश भूले ना कभी यह उपदेश कण कण में इश्वर का वास देह हमारा इश आवास फिर क्यों इश्वर को न देखें तन में क्यों न प्रभु को पेखें राम रूप इक लाल है सभी घटों के माही दिवचक्षू से देख लो बाहर भट को नाही निजतन में जो देखते प्रभु का दिव स्वरूप योग मार्ग पर वे लगें प्रभु की सीख अनूप नित आसन में बैठ कर हो जो अंतर ध्यान योग मार्ग पर वे लगें दिया प्रभु यह ज्यान दिया प्रभु यह ज्यान है सकल विश्व के हेत शूरवीर ही धर्म के जूजेगा इस खेत यह मग है नाकायर का विरलावीर महान मारे काम क्रोध को लोभ मोह अभिमान भट्तों ने जब सुन्य पाया द्रड निश्चे तब मन में आया कमर बांद हम करेंगे योग प्याग करें दुख दायक भोग वीर योगी हम बन दिखावें कायरता को दूर भगावें भक्त कहें तब हे महराज धार लीना हम निश्चे आज प्रभू उपदेश सुन करके नाथ योग करें हम सब एक साथ साधन का हमें दें उपदेश जैसा है प्रभु का आदेश सुन कर भक्तन की जिग्यास कहा सेवक हे प्रभु के दास जिसमन प्रभु की भक्ति निशेश कर सके वही योग विशेश प्रभु भक्त सभी आप हैं प्रभु चरणी विश्वास योग साधन में आस्था कहूं योग अब खास श्री प्रभु राम लाल जिकी जैशरणम श्री सद्गुरु देव जिकी जैशरणम योग के साधनों का उपदेश मंगल भवन मंगल हारी श्री राम मुलख प्रभुजे जग सुख कारी योग के मग में विघन अनेक उनसे बच के रहे प्रत्तेक योग के विघन निवारण हेत साधक राखे देह सचेत तन के रोग विघन बहु मानों उस हेत हठ योग सन मानों श्रट कर्मों का हो अभ्यास रोग नव्यापे जन को खास नेती धोती आदी भाई श्रट कर्म सकल बहु सुखदाई इनके संग जो प्राणायाम उसके कथे को गुण तमाम देह सदा उसको सुखदाई साधन करता जो मन लाई नेती धोती साधन सारे आसन मुद्रा भी जो धारे साधक ऐसा योग कमाए सीख प्रभु से जो मिल पाए प्रभु की शिक्षा मान करो राखे देह निरोग ऐसा जन ही कर सके मानव तन में योग सुन कर इस उपदेश को बोला भक्त सुजान नाथ सीख यहाँ आपकी हैसाची भगवान तन रोगी जिस काब है क्या सके कर काम तन की चिन्ता में रहे मिले न पल विश्राम हम साधन अब नित करें राखें सस्थ शरीर और चलें उपदेश पर दूर भए भव भीर सुनी सेवक ने उसकी बात और कहा सुनिये ममतात प्रभु की सीख का समझो सार पुले जीव को मोक्ष द्वार प्रभु मोक्ष का मगबत लाया भगतों का मन वहीं ठिकाया मार्ग सुष्मना में मन लाना वही मोक्ष का मग है जाना उस मार्ग जब चित ठिक पाए काल गती नहीं बाधा लाये इस मार्ग में देव्यपणाव देवों के जो कथे हैं ठाव मूला धार स्वाधिष्ठान मनी पूर वा अनाहत जान विशुद्ध वा आग्या का इस्थान सभी में बसते देव महान सुष्मना के इसमग द्वारा चित चलेले प्राण सहारा बनते देव सहाई मीत चित गती की दिव्यय हरीत चित जभी एकाग्र हो मध्य सुष्मना जान दश्म द्वार में जा चड़ें प्रभू क्रिपा से प्राण चित एकाग्र जो करें मध्य सुष्मना जाएं निग्रह इंद्रिन का भएं प्रत्याहार कहलाएं प्रभू भगतों को सीख यहाँ प्रभू की है मममीत इंद्रिन इग्रह चाहिए मुख्ययोग की रीत इससे आगे जन करें एक तत्व का ध्यान चित एकाग्र तब भएं ध्यान योग में मान दिरग काल जो करता ध्यान प्रकट होत उस जन को ग्यान योग समाधी में रह पावे आतम रूप मन माही लखावे हे मित्रो यह प्रभु की सीख सत्य मार्ग है करो परीख इस मारग पर जो चल पावे जीवन का फल वही कमावे छोटे छोटे मार्ग अनेक दूर पहुंचाए ना भी एक योग मार्ग ही ऐसा भाई जीव को पूरण मुक्ति दाई प्रभु मारग है योग बताया मार्ग कठिन पर सरल बनाया प्रभु रक्षक इस मग में भाई विगन आये ना को दुख दाई विगन निवारक हैं प्रभु सहज मार्ग यह योग गुरू कृपा का लाभकर चल पाएं सब लोग इस विध सेवक ने समझाया योग मार्ग का सार बताया किया सबन तब यह स्विकार योग धर्म सब सुख का सार श्री प्रभुराम लाल जेकि जैशर्णम श्री सद्गुरू देव जेकि जैशर्णम कि जैशर्णम